Hello ji, welcome to Jasvee's kitchen. आज हम बनाएंगे बहुत ही टेस्टी, बहुत ही लाजवाब Makai ki Roti, जिसको हम नाश्ते में भी खा सकते हैं, सफ़र पे भी ले जा सकते हैं, टिफ़िन में भी पैक कर सकते हैं और ये घर में इजीली अवेलेबल इंग्रेडिएंट्स से बन जाती है। तो चलिए देख लेते हैं इसको कैसे बनाते हैं। इसके लिए मैंने सॉफ्ट स्टेम्स के साथ हरा धनिया ले लिया है खूब सारा, और उसको हम बारीक बारीक चॉप कर लेते हैं। हरा धनिया हमारी ब्रेन हेल्थ के लिए, हार्ट हेल्थ के लिए, स्किन हेल्थ के लिए बहुत अच्छा है। इम्यून सिस्टम को स्ट्रांग बनाता है, बहुत सारी इन्फेक्शन से बचाता है। इसमें बहुत सारे एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं। ब्लड शुगर लेवल को भी कम करता है। मैंने एक हरी मिर्ची इसमें ऐड करने के लिए ली है। आप चाहें तो अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग दो या तीन, जितनी भी आपको अच्छी लगे वो बारीक बारीक चॉप करके ऐड कर सकते हो। अब मैंने थाली में एक कप मकई का आटा ले लिया है और उसमें एक टेबल स्पून बेसन ऐड कर रही हूँ। ये तीन चार कलियाँ लहसुन की और आधा इंच टुकड़ा अदरक का मैंने इमाम जस्ते में क्रश करके ले लिया है, इसको भी ऐड कर लेते हैं। अब हम ऐड कर लेंगे धनिया और मिर्ची जो हमने अभी चॉप करके रखी है। अब हम ऐड करेंगे सीजनिंग। इसमें मैंने आधा चम्मच सॉल्ट डाला है, नमक डाला है। आप चाहें तो अपने स्वाद अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हो। ज़रा सी मैंने वन फोर्थ टी स्पून हल्दी डाली है, जिसके साथ उसका कलर बहुत अच्छा हो जाएगा और एंटी इन्फ्लामेटरी भी होती है। आधा टीस्पून मैंने गरम मसाला ऐड किया है। अब मुलायम आटा बनाने के लिए हल्का सा गर्म पानी ले लिया है और सारी चीज़ों को पहले हाथ से मिक्स कर लेते हैं। फिर उसके बाद एक सॉफ्ट सा डो लगाएंगे। इसको मसल मसल के आटा लगाना होता है। जितना हम इसको मसलेंगे उतना ही मुलायम आटा बनेगा, उतनी ही रोटी बिना क्रैक्स के बन पाएगी। गर्म पानी के साथ मकई के आटे में बाइंडिंग अच्छी आ जाती है और उसमें हमने बेसन भी ऐड किया है, जिससे अच्छी बाइंडिंग भी आ जाती है और उसका न्यूट्रिशनल वैल्यू भी काफ़ी हाई हो जाता है। प्रोटीन इसमें मकई के आटे में भी काफ़ी होती है और बेसन में भी काफ़ी होती है, तो ये प्रोटीन रिच Breakfast Recipe भी है। पंजाब में Makai ki Roti को ब्रेकफास्ट में बहुत ही शौक से खाया जाता है, वो डिफरेंट डिफरेंट तरीके से बना के। मैं ऑलरेडी चार Makai ki Roti की रेसिपीज़ शेयर कर चुकी हूँ, जिसका लिंक आपको वीडियो के एंड पे ज़रूर मिले, तो प्लीज़ वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। डो हमारा रेडी हो गया है। अब हम इसको दो पोर्शंस में डिवाइड कर लेते हैं, क्योंकि हमने इसके साथ दो ही रोटी बनानी है। हाथ को ज़रा सा गीला कर लीजिए, उसका पेड़ा बनाइए अच्छे से क्रैक्स के बिना, और, और फिर हाथों को गीला करके बस ज़रा ज़रा सा थपथपा के रोटी बढ़ा लीजिए। मैं इसमें दो तरह की आपको रोटी बढ़ाने बताऊंगी, हाथों के साथ भी और चकले के ऊपर भी। आपको जो इजी लगे, कन्वीनियंट लगे, वही आप मेथड अपना सकते हैं। रोटी हमारी तैयार हो गई है। हमने तवा दूसरी तरफ गर्म होने रख दिया था गैस पे, और उसको हम देसी घी के साथ ज़रा सा ग्रीस कर लेते हैं और बस रोटी डाल देते हैं। फिर इसको उलट पुलट करके अच्छी ब्राउन होने तक, क्रिस्पी होने तक सेक लेंगे और घी या बटर के साथ इसको पॉलिश करके सेकते जाएंगे। बहुत ही नाइस और बहुत ही टेस्टी रोटी बनती है ये।
और फिर चाहे आप इसको दही के साथ और बटर के साथ सर्व कीजिए या फिर बटर के साथ और चाय के साथ सर्व कीजिए, बहुत ही टेस्टी लगती है ये। रोटी हो गई हमारी रेडी। और ऐसे ही हम दूसरी रोटी बना लेंगे, वो हम बनाएंगे चकले के ऊपर। चकले के ऊपर गेहूं का आटा थोड़ा सा छिड़क लीजिए और हाथों को ज़रा सा गीला करके पेड़ा बना लीजिए। वैसे ही क्रैक्स ज़रा सा उसको हाथों के ऊपर फैला के ना क्रैक्स फ्री बनाने के लिए उसके एजेस को ठीक कर लीजिए और फिर चकले के ऊपर थपथपाते हुए उसकी एक पतली सी रोटी बना लीजिए।
फ्री।
चकले के ऊपर जब हम रोटी बनाते हैं तो उसका फ़ायदा ये होता है कि उस पर बहुत पतली रोटी बनती है, क्रिस्पी रोटी बनती है। तो चॉइस आपकी है जैसे आप बनाना चाहें। तो मैंने पिछली वीडियोस में ना मकई की पांच तरह की रोटी बनाने का प्रॉमिस किया था, तो ये फिफ्थ पार्ट है, मैंने अपना प्रॉमिस पूरा किया है। तो आपको वीडियो अच्छी लगे तो ज़रूर लाइक और शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। धनिया तो इजीली अवेलेबल होता है, सब्ज़ी लेते हैं तो बहुत सारा धनिया हमें मिल जाता है, तो उसको हम ऐसे यूज़ करें, बहुत ही ये न्यूट्रिशियस होता है, खाना बहुत अच्छा होता है। तो ऐसे आप रोटी बना के ज़रूर ज़रूर से खाइएगा, आप मुरीद हो जाएंगे, ये इतनी टेस्टी बनती है। I believe in homemade food is always good because it is hygienic, healthy, fresh and nutritious. तो जहाँ तक हो सके घर पे खाना बनाइए, बहुत ही हेल्दी होता है घर का खाना, बहुत ही न्यूट्रिशियस होता है, है ना। तो बनाइएगा ज़रूर ऐसी रोटी, अपनी फीडबैक मुझे ज़रूर दीजिएगा। तो मैं तो टेस्ट करने जा रही हूँ, मुझसे कंट्रोल नहीं हो रहा क्योंकि इसकी खुशबू बहुत ही अच्छी आ रही है। तो मैं खाने जा रही हूँ, आप भी खाइएगा। So enjoy this easy, quick, interesting and healthy breakfast recipe. Thank you for watching.